दोस्तों, हमारी आज की कहानी का नाम है रुक जाना नहीं। प्रसिद्ध वैज्ञानिक स्टीफन हॉकिंग 21 वर्ष की आयु में एक बेहद खतरनाक बीमारी से ग्रसित हो गए थे। इस बीमारी में शरीर के सारे अंग धीरे धीरे काम करना बंद कर देते हैं। इसमें रोगी की सांस की नली बंद हो जाने से कभी भी मौत हो जाने का खतरा बना रहता है। इस बीमारी से वे डरे नहीं, बल्कि उन्होंने बीमारी को चुनौती देते हुए व्हील चेयर पर कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय जाना प्रारंभ कर दिया। डॉक्टर ने दबी जबान से बोल दिया था कि स्टीफन बस चंद दिनों के मेहमान हैं। कुछ डॉक्टरों ने तो स्पष्ट रूप से बोल दिया था कि वे दो वर्ष से ज़्यादा जीवित नहीं रह पाएंगे। इस बात पर स्टीफन हॉकिंग ने कहा, मैं दो नहीं, बीस नहीं, बल्कि पूरे पचास सालों तक जीऊंगा। मुझे जीना है और अपने लक्ष्य तक पहुंचना है। आज पूरी दुनिया जानती है कि उन्होंने अपनी इस बात को सही साबित कर दिखाया। उनका निधन छिहत्तर वर्ष की आयु में हुआ। उन्होंने अपनी इच्छा शक्ति से न केवल असाध्य बीमारी को पराजित किया, बल्कि पूरी दुनिया को अपनी वैज्ञानिक प्रतिभा का भी लोहा मनवाया। आज अगर किसी व्यक्ति के शरीर का एक अंग खराब हो जाए तो वह निराश हो जाता है। कोई काम सफल ना हो तो वह निराश होने लगता है। लेकिन स्टीफन हॉकिंग ने दिखाया कि इच्छा शक्ति के दम पर इंसान क्या नहीं कर सकता है। बीमारी के कारण उनके शरीर के कई अंगों ने काम करना पूरी तरह से बंद कर दिया था। उनके हाथ, पैर, जीभ सब खराब हो चुके थे। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने अपने दिमाग के दम पर दुनिया की कई महत्वपूर्ण खोज की। विज्ञान में उनकी कई खोज ऐसी हैं जिनके दम पर आज भी हम ब्रह्मांड के कई रहस्यों को समझ रहे हैं। आपको अगर ये कहानी पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना ना भूलें।